गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं में विषय गणित के अंतर्गत अध्याय तेरह प्रतिशतता के अनुप्रयोग। इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन, जिसमें पहला नंबर का क्वेश्चन बोला है चक्रवृद्धि ब्याज और मिश्र धन ज्ञात कीजिए और इसमें आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं। तो यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज और मिश्र धन का फॉर्मूला मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया गया है। तो आप यहाँ पर मिश्र धन का फॉर्मूला लगाएँगे। मिश्र धन का फॉर्मूला लगाने के बाद आप मिश्र धन बराबर होता है मूलधन धन ब्याज तो वहाँ से ब्याज को ट्रांसफ़र करके हल कर सकते हैं। या फिर आप चक्रवृद्धि ब्याज का डायरेक्ट फार्मूला लगाइए और उसके बाद मिश्र धन का फार्मूला लगाना है मूलधन धन ब्याज। तो मूलधन जो आपका छः हज़ार रुपये है और मान लीजिए आपका ब्याज जो है वो छः सौ रुपये आया तो दोनों को जोड़ोगे तो आपका मिश्र धन पता चल जाएगा कि छः हज़ार छः सौ रुपये है, ठीक है। तो इस तरह से आपका मिश्र धन आपका निकल जाएगा। तो आप दोनों ही फॉर्मूले में से कोई भी फॉर्मूला पहले यूज़ करके हल कर सकते हैं, ठीक है। दोनों में आपका सेम फार्मूला लगेगा। चक्रवृद्धि ब्याज का यदि फार्मूला लगाओगे तो उसके बाद मिश्र धन का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो मिश्र धन का वो बड़ा वाला फॉर्मूला नहीं लगाना है, मूलधन धन ब्याज ये वाला लगाना है जिसमें ब्याज की वैल्यू आपको रखनी होगी, तब वहाँ से मिश्र धन निकलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन दिया है, सलमा ने महिला समिति से छः सौ पच्चीस रुपये सिलाई मशीन खरीदने के लिए उधार लिए। यदि ब्याज की दर आठ प्रतिशत वार्षिक हो एवं वार्षिक गणना की जाए तो दो वर्ष बाद सलमा समिति को कितनी रकम वापस करेगी? तो जैसे कि मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि आपने एक हज़ार रुपये किसी से उधार लिए हैं और एक साल बाद आपको पैसे चुकाने हैं। तो एक साल बाद जब आप पैसे चुकाओगे तो सिर्फ एक हज़ार नहीं दोगे, एक हज़ार सौ छः सौ दे रहे हो, ठीक है, एक हज़ार छः सौ दे रहे हो, तो जो छः सौ रुपये वो क्या है, ब्याज है, ठीक है। तो मूलधन आपका एक हज़ार था और छः सौ रुपये आपका ब्याज है, तो इस तरह से आप सोलह सौ रुपये दे रहे हो, है ना। तो जब मूलधन में ब्याज जुड़ जाता है तो वो क्या होता है, मिश्र धन होता है। तो जब भी आपको बोले कि एक साल बाद या दो साल बाद या पाँच साल बाद आपका इतना रुपया हो जा रहा है, या फिर आपको चाहे किसी को किसी से लेना हो या किसी को देना हो, ठीक है, जब भी आपका समय दे दिया कि इतने वर्ष पश्चात या इतने वर्ष बाद ये रकम हो जाएगी, तो वो क्या है, मिश्र धन है। यही चीज़ का आप ध्यान रखोगे कि आपका समय के बाद यदि आपको बोल रही है कि कितनी रकम वापस दी जाएगी या कितनी रकम वापस ली जाएगी या इतना रुपए हो जाता है, ऐसा बोल रहा है, तो वहाँ पर आपका मिश्र धन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में महिला समिति से छः सौ पच्चीस रुपये सिलाई मशीन खरीदने के लिए उधार लिए, यानी कि उसके पास कुछ भी पैसा नहीं था, उसने उधार लिए हैं, तो वो जो पैसा है छः सौ पच्चीस रुपये वो आपका मूलधन है। तो इस तरह से यहाँ पर मूलधन दिया है।
प्रतिशत यानी मैंने बताया था जब भी प्रतिशत हो तो आपका दर दिया है तो प्रतिशत जो है वो वार्षिक में दिया गया है, ठीक है? तो आठ प्रतिशत वार्षिक है और यहाँ पर दो वर्ष का समय दिया गया है, मिश्र धन आपको ज्ञात करना है, मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया, ठीक है? तो यहाँ पर डायरेक्ट आप मिश्र धन का फॉर्मूला लगाओगे, दिया है लिखना, दिया है मैं मूलधन बराबर छह सौ पच्चीस रुपए, दर बराबर आठ प्रतिशत, समय बराबर दो वर्ष, ठीक है? मिश्र धन का फॉर्मूला लगाएँगे आप और उसके बाद आपका मिश्र धन का आंसर आ जाएगा सात सौ उनतीस रुपए, ठीक है? तो दो वर्ष बाद उत्तर में आप लिखोगे कि दो वर्ष बाद सलमा समिति को सात सौ उनतीस रुपए वापस करेगी, ठीक है यहाँ तक। अब हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन है, वह धन ज्ञात कीजिए जो आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में पांच हजार आठ सौ बत्तीस रुपए हो जाता है। ध्यान से पढ़ेंगे, वह धन ज्ञात कीजिए। वह धन यानी दो प्रकार के धन है, एक मूलधन है और एक मिश्र धन है, ठीक है। तो यहाँ पर दो धन है जिसमें से एक आपको दिया रहेगा, एक आपको निकालना है, ठीक है। दर आठ प्रतिशत आपको दे दिया है, समय दो वर्ष दे दिया है। ध्यान से पढ़ोगे, दो वर्ष में इतना रुपए हो जाता है, यानी कि दो वर्ष बाद पांच हजार आठ सौ बत्तीस रुपए हो रहा है, तो वो क्या दिया है, वो आपका दिया है मिश्र धन की दो वर्ष पश्चात आपका जो मूलधन में ब्याज जब जुड़ेगा तब जाके वो पांच हजार आठ सौ बत्तीस रुपए हो रहा है। तो वे मिश्र धन दिया है, इसका मतलब है आपको मूलधन ज्ञात करना है, ठीक है। तो दिया है में आप लिखोगे मिश्र धन बराबर पांच हजार आठ सौ बत्तीस रुपए, दर आपका आठ प्रतिशत है और समय आपका दो वर्ष है। यहाँ पर हमको मूलधन निकालना है, तो जो चीज हमको दिया है हम उसी का ही फॉर्मूला लगाएंगे, यानी कि मिश्र धन दिया है तो मिश्र धन का ही फॉर्मूला लगाएंगे। मिश्र धन बराबर होता है मूलधन ब्रैकेट में होता है वन प्लस दर बटे सौ घात में समय, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश में लिख, लिखना है तो इस तरह से होता है ए बराबर P bracket open one plus R divide by hundred bracket close power में टी, ठीक है। यहाँ ए जो है वो अमाउंट है, पी जो है वो मूलधन है, आर जो है वो दर है और टी समय है, ठीक है। तो हमारा मिश्र धन दिया है, इसलिए हम जैसे हमको मूलधन दिया रहता है तो हम मूलधन के नीचे मूलधन की वैल्यू रखते हैं, वैसे यहाँ पर मिश्र धन दिया है तो हम मिश्र धन की जगह मिश्र धन की वैल्यू रखेंगे, ठीक है। तो पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये मिश्र धन की वैल्यू है तो हम उसको लिखे, फिर बराबर पी की वैल्यू हमको नहीं दिया है वो हमको निकालना है, bracket open one plus R divide by hundred पूरा में घात में दो होगा, ठीक है। समय जो है जो है वो पावर में है तो घात में दो होगा, ठीक है। फिर पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये बराबर क्या है, P bracket open one plus two divide by twenty five bracket close power two. ये एक two divide by twenty five कहाँ से आया, हमने चार के पहाड़े से काटा है, ठीक है। चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो आठ कट के दो हो गया। और चार दूनी आठ, दो बच गया, चार पंचे बीस। तो इस तरह से चार के पहाड़े से आप सौ को भाग करोगे, कितने बार में जाएगा? पच्चीस बार में, इसलिए दो बटे पच्चीस हुआ, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। फिर पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये बराबर पी ब्रैकेट ओपन, यहाँ पर हमने क्या किया, उस परिमेय संख्या को हल किया है, यानी कि लघुत्तम लिया है, ठीक है। तो पच्चीस का पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, फिर प्लस और यहाँ पर टू जुड़ जाएगा, क्योंकि आधार हम, सॉरी जो हमारा हर है वो बराबर है, है ना। तो इस तरह से घात में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया। आप परिमेय संख्या को हल करोगे, जैसे लसा लेते हो वैसे ही, तो पच्चीस का पच्चीस हो गया लसा में, ठीक है, हर आपका पच्चीस ही हो जाएगा। फिर वन से मल्टीप्लाई करोगे तो पच्चीस एकम पच्चीस और दो वहां पर जुड़ जाएगा, ठीक है, यहाँ तक। तो पच्चीस और दो जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस। तो सत्ताईस बटे पच्चीस घात में दो, समझ में आ गया, सत्ताईस बटे पच्चीस घात में दो, ठीक है। उसके बाद पाँच हजार आठ सौ बत्तीस रुपये बराबर जो है वो पी मल्टीप्लाई बाय सात, सॉरी जो सत्ताईस है उसको मैंने दो बार गुणा कर दिया, क्योंकि होल the power था, तो सत्ताईस के घात में भी दो है और पच्चीस के घात में भी दो है। तो सत्ताईस को आप दो बार गुणा करोगे तो आपका आ जाएगा सात सौ उनतीस और पच्चीस को आप दो बार गुणा करोगे तो उसका आंसर आ जाएगा छह सौ पच्चीस, ठीक है। तो इस तरह से हो गया। अब देखो जो सात सौ उनतीस बटे छः सौ पच्चीस है वो मल्टीप्लिकेशन में दिया है, पी के साथ मल्टीप्लिकेशन में दिया है, तो आपको पी की वैल्यू निकालना है, तो पी के साथ मल्टीप्लिकेशन में है तो उसका यदि आप ट्रांसफर करोगे तो वो डिवाइड में चले जाएगा, यानी कि जो गुणा में है उसका पक्षांतर करोगे तो वो क्या हो जाएगा, भाग में चले जाएगा। इस तरह से वैल्यू जो है वो पलट जाएगी। अंश बटे हर है तो क्या हो जाएगा, हर बटे अंश हो जाएगा। इस तरह से जो मूलधन है P बराबर क्या हो जाएगा, पाँच हजार आठ सौ बत्तीस गुणा छह सौ पच्चीस बटे सात सौ उनतीस, ठीक है। उसके बाद आप उसको कैंसिल करोगे, काटोगे तो इस तरह से आपका जो टोटल आंसर आ जाएगा वो पाँच हजार रुपये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने काटा नहीं है, आप काट के हल करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा पाँच हजार रुपये, ठीक है। तो ये पाँच हजार वो क्या है, मूलधन। तो आप उत्तर में लिखोगे कि वह धन पाँच हजार रुपये होगा, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर आपको दिया है, कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार हजार रुपये दो वर्ष में पाँच हजार दो सौ नब्बे रुपये हो जाता है। यहाँ पर भी देखो दो वर्ष में इतना रुपए हो जाता है बोल रहा है, तो यहाँ पर भी मिश्र धन दिया है, लेकिन चार हजार रुपए भी दिया है, यानी कि चार हजार आपका मूलधन दिया है, ठीक है। तो समय आपको दो वर्ष दिया तो क्या नहीं दिया है, तो कितने प्रतिशत, मैंने कहा था जब भी प्रतिशत बोलता है यानी कि वो क्या है, दर है, तो आपको यहाँ पर दर नहीं दिया है, दर ज्ञात करना है।
ठीक है? तो यहाँ पर मिश्रधन का फॉर्मूला लगाओगे तो मिश्रधन की जगह मिश्रधन की वैल्यू, मूलधन की जगह मूलधन की वैल्यू, वन प्लस are की वैल्यू नहीं है, वो आर आर ही रहेगा, बटे में सौ आ जाएगा, घात में दो हो जाएगा, ठीक है? तो इस तरह से आपको हल करने हैं। तो इसी से संबंधित हमारा प्रश्न नंबर पाँच है, जिसको मैंने सॉल्व किया है। किस दर से अठारह सौ रुपया चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष में तीन सौ अठहत्तर रुपए हो जाता है यदि ब्याज वार्षिक लगाया जाता है। ध्यान से पढ़ोगे किस दर से, यहाँ पर पहले ही बोल दिया कि किस दर से, यानी कि आपको दर निकालना है, यहाँ पर समझ में आ गया। अठारह सौ रुपए बोल रहा है तो अठारह सौ रुपए आपका मूलधन हो गया। का चक्रवृद्धि ब्याज, का चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष में तीन सौ अठहत्तर रुपए हो जाता है। अभी मैंने कहा कि जब भी समय के बाद दिया रहता है तो वो क्या होता है, मिश्र धन होता है, ठीक है। तो दो वर्ष दिया है वो समय हो गया, लेकिन यहाँ पर ध्यान से पढ़ोगे कि जो मूलधन से ज्यादा होता है मिश्रधन, है ना, मूलधन में जब ब्याज आप जोड़ते हो तब वो मिश्रधन होता है। यहाँ पर मूलधन अठारह सौ रुपए है और यहाँ पर आप इसको यदि मिश्रधन मानते हो तो मिश्रधन तो वैल्यू कम हो गई। तो ध्यान से पढ़ो, वहां पर वो मिश्रधन नहीं दिया है, लिख के दिया है कि किस दर से अठारह सौ रुपए का चक्रवृद्धि ब्याज, क्या बोल रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज तीन सौ अठहत्तर रुपए हो रहा है। तो वहां पर चक्रवृद्धि ब्याज दिया है, ना कि मिश्र धन दिया है, ठीक है। यहीं पर आप ध्यान रखो कि यदि ब्याज जो है वार्षिक लगाया जा रहा है, क्योंकि हमने चक्रवृद्धि ब्याज जो प्रश्न तेरह दशमलव दो है उसमें छह माही गणना भी किया था, इसलिए यहाँ पर ध्यान रखोगे ये छह माही गणना नहीं है, वार्षिक गणना आपको करनी है, ठीक है। तो इस तरह से आपको दिया है, मैं लिखना है पी जो है मूलधन यानी जो है वो अठारह सौ रुपये है, टी बराबर दो वर्ष है, सी आई यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट जो है वो तीन सौ अठहत्तर रुपये है, आर आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सी आई का फॉर्मूला लगाए, यानी चक्रवृद्धि ब्याज का हमने फॉर्मूला लगाया है, पी बड़ा bracket open small bracket one plus R divide by hundred power T minus one फिर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। ये फॉर्मूला मैंने आपको पहले ही बताया है, आपके बुक में भी मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सी आई की वैल्यू हमको दिया था थ्री सेवेंटी एट यानी कि तीन सौ अठहत्तर, पी की वैल्यू है हमारा अठारह सौ रुपये, ब्रैकेट ओपन है, फिर ब्रैकेट ओपन है, one plus R divide by hundred power two minus one, यहाँ पर भी हमको दर ही ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि सारे जो वैल्यू है उसमें आपका संख्यात्मक मान आप ट्रांसफर कर सकते हो, क्योंकि ब्रैकेट यानी होता है मल्टीप्लिकेशन। तो वहां पर 1800 जो है वो ब्रैकेट में दिया यानी कि गुणा में दिया है तो वो हो जाएगा भाग में, तो इसलिए मैंने वहां पर भाग में कर दिया।
फिर ब्रैकेट ओपन है, one plus R divide by hundred power two minus one अलग हो गया, ठीक है। जो बड़ा ब्रैकेट था वो हट जाएगा क्योंकि आपने अठारह सौ उस बड़ा ब्रैकेट के लिए ही यूज किया था, है ना, पी जो है उसके लिए यूज किया था, तो वो पी हट गया तो सिर्फ माइनस वन बचेगा, ब्रैकेट हट जाएगा वहां तक, ठीक है। यहाँ पर कंप्लीट हो गया। फिर आप फिर से आप देखोगे कि माइनस वन जो है अलग से दिख रहा है, तो माइनस वन का फिर से पक्षांतर हो जाएगा तो माइनस वन जो है वो प्लस वन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और फिर आप उसका एलसीएम लोगे तो अट्ठारह सौ वहां पर ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आप लिखोगे three seventy eight plus eighteen hundred divide by eighteen hundred, ठीक है। यहाँ पर तीन सौ अठहत्तर प्लस अट्ठारह सौ बटे अट्ठारह सौ हो जाएगा। यहाँ पर आप मेरे को लिखने में थोड़ी सी परेशानी हो रही थी क्योंकि यहाँ पर बटे का निशान नहीं आ पा रहा था, इसलिए मैंने वहाँ पर कोष्टक लगा लगा के लिखा है ताकि आपको समझ में आए कि तीन सौ अठहत्तर अठारह सौ को मैंने पहले जोड़ा है, फिर उसके बटे में अठारह सौ लिखा है, ठीक है। फिर बराबर में है one plus R divide by hundred, यहाँ पर भी मैंने वही किया, ठीक है। पावर में जो टू है वो भी आ, मैंने कैप लगा के लिख दिया है तो वो पावर टू है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर आप फिर जोड़ोगे तो इक्कीस सौ अठहत्तर हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार एक सौ अठहत्तर हो जाएगा और डिवाइड में क्या आ जाएगा आपका अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है। बराबर में है one plus R divide by hundred power two. जब आप लिखते जाओगे आपकी कॉपी में तो बटे का निशान लगा के लिखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिर इस तरह से आप उसको हल किए हैं तो यहाँ पर मैंने किसके पहाड़े से काटा है, दो के पहाड़े से काटा है, ठीक है। तो ध्यान से देखोगे दो एक कम दो, अब एक जो है वो दो के पहाड़े में नहीं आता है इसलिए मैंने जीरो बार में दिया, ठीक है। जीरो बार में दिया तो एक सात के साथ चले जाएगा तो सत्रह हो गया, सत्रह दो के पहाड़े में नहीं आता है तो दो अट्ठे सोलह हुआ है और फिर एक हाथ से चले जाएगा तो दो नहीं अट्ठारह हुआ है, ठीक है। फिर डिवाइड में क्या आ जाएगा, अट्ठारह सौ है तो दो नहीं अट्ठारह, दो शून्य शून्य, दो शून्य शून्य, इस तरह से आपका आंसर आ गया है एक हजार नवासी बटे नौ सौ। फिर यहाँ पर बराबर में आपका चल रहा है one plus R divide by hundred power two, यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब देखो यहाँ पर मेरे को दर ज्ञात करना है, तो जितना मेरे को सॉल्यूशन करना था वहां तक तो मैंने कर दिया, लेकिन अब इसके बाद क्या करना है, तो यहाँ पर देखो आपको दर निकालना है, तो दर कहाँ दिया है आपका, जो पावर दिया है उसके अंदर में दिया है, यानी ब्रैकेट के अंदर दिया है, तो जब तक पावर नहीं हटेगा आपका आर कैसे निकलेगा, तो उस पावर को हटाने के लिए यहाँ पर आप अंडर रूट लगा सकते हो, ठीक है। पावर हटता है तो अंडर रूट लगता है, तो या तो आप अंडर रूट लगा सकते हो या फिर उसको पावर में लिख सकते हो। तो यहाँ पर 900 जो है वो उसका क्या होता है, तीस होता है, तीस को दो बार गुणा करोगे तो आपका नौ सौ आ जाएगा, वैसे तैंतीस को आप दो बार गुणा करोगे तो एक हजार नवासी आएगा, ठीक है।
इसलिए तैंतीस बटे तीस पूरे के घात में दो लिख दिए हैं। आपका क्वेश्चन नंबर जो फोर है उसमें भी आपका सेम ऐसे ही आएगा। आर की वैल्यू निकालने के लिए आपको वहाँ पर पावर हटाना होगा, तो वहाँ पर भी आप पावर लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर thirty three divide by thirty power two equal to one plus R divide by hundred power two. दोनों साइड के पावर आपके कैंसिल आउट हो जाएँगे, काटना नहीं है, वो ऑलरेडी आपका दिख रहा है कि वहाँ पर दोनों पावर हैं, इसलिए वो पावर कट जाएगा, काटना नहीं है, बाबा बोल रही हूँ काटना नहीं है। आप डायरेक्ट सीधा लिखोगे thirty three divide by thirty equal to one plus R divide by hundred, वहाँ पर से भी ब्रैकेट हट जाएगा क्योंकि आपने पावर हटा दिया है, ठीक है। फिर से आपको वन अलग से दिख रहा होगा तो वन जो है वो इधर ट्रांसफर हो जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो thirty three divide by thirty minus one equal to R by hundred हो जाएगा। फिर से आप एलसीएम लोगे तो यहाँ पर thirty three minus thirty divide by thirty हो जाएगा। यहाँ पर फिर से मैंने ब्रैकेट यूज़ किया ताकि आपको दिखाई दे कि थर्टी थ्री माइनस थर्टी अलग है, ठीक है, equal to R by hundred हो गया, ठीक। और फिर थर्टी थ्री में से थर्टी माइनस करोगे यानी कि तैंतीस में से तीस माइनस करोगे तो आपका तीन आ जाएगा और बटे में क्या है तीस है, ठीक है, बराबर में क्या हो जाएगा आर बटे हंड्रेड है। अब यहाँ तक तो हो गया, आप यहाँ चाहो तो यहीं पर काट सकते हो कि तीन एकम तीन और तीन धाम तीस, ये भी लिख सकते हो, या फिर मैंने डायरेक्ट यहाँ पर कर दिया कि आर, आर के बटे में हंड्रेड था यानी कि आर बटे सौ दिया है तो सौ आपका भाग में था, वहाँ से आपको आर की वैल्यू निकालना है तो जो भाग में रहता है वो किसका पक्षांतर हो जाता है गुणा में, ठीक है। तो तीन बटे तीस गुणा सौ इस तरह से मैंने लिखा। जीरो जीरो आप कैंसिल कर दोगे, ठीक है, जीरो जीरो आप कैंसिल करोगे तो आपका तीन एकम तीन, तीन एकम तीन हो जाएगा और बचेगा कितना सिर्फ दस। तो इस तरह से आर की जो वैल्यू है वो कितना आएगा दस। ध्यान रखो कि वहाँ पर प्रतिशत लिखना जरूरी है क्योंकि दर जो होता है वो प्रतिशत में होता है। तो इस तरह से आप लिखोगे कि जो दर है वो कितना है दस प्रतिशत होगा, ठीक है। इसी तरह से आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स भी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया है कि बत्तीस सौ रुपये पर बारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर निकालिए। तो यहाँ पर बत्तीस सौ रुपये जो दिया है वो आपका मूलधन है, ठीक है, दर आपका बारह प्रतिशत दिया है, समय आपको दो वर्ष दिया है। यहाँ पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों ही ज्ञात करना है, उसके बाद अंतर ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, ये हल करोगे क्योंकि आपको मूलधन भी दिया है, दर भी दिया है, समय भी दिया है, ये इजीली हो जाएगा। आपका आंसर आ जाएगा सात सौ अड़सठ रुपये, ठीक है, सेवन सिक्सटी एट रुपये आ जाएगा। उसके बाद आप चक्रवृद्धि ब्याज का सूत्र लगाओगे, P bracket one plus R divide by hundred power T minus one, ये वाला फॉर्मूला लगाओगे, सेम पूरा हल करोगे, आपका चक्रवृद्धि ब्याज की जो वैल्यू है वो आ जाएगा Eight one four point zero eight, ये आपका आ जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। अब आपको अंतर निकालना है तो आप लिखोगे अंतर बराबर चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज, दोनों का आप माइनस करोगे तो आपका forty six point zero eight रुपये आ जाएगा। तो इस तरह से आपकी वैल्यू निकल जाएगी। आपको यहाँ पर मूल साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगाना है, चक्रवृद्धि ब्याज का भी फॉर्मूला लगाना है और फिर उसके बाद दोनों का अंतर ज्ञात करना है। तो अंतर बराबर चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज, ये लिखने के बाद ही आप घटाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन पूरा कंप्लीट होगा।